हेलो दोस्तों, टेलीकॉम नेशन में आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं Paytm payments bank. अभी Paytm payments bank लॉन्च हुआ है और आइए जानते हैं हमें क्या क्या सुविधाएँ मिल रही हैं इसके तहत। Paytm payments bank का उद्घाटन अभी मंगलवार को वित्त मंत्री अरुण जेटली जी ने किया है। बताइए, हम आपको बता देते हैं कि इसके क्या फ़ायदे हैं। ठीक है, एक लाख से ज़्यादा आप इसमें जमा नहीं कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि Paytm Wallet, जो paytm Wallet था उसमें limit थी हमारी बीस हज़ार, मतलब आप बीस हज़ार उसमें आप अपने क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड से transfer कर सकते थे। उसके थ्रू आप अदर मोबाइल नंबर या किसी बैंक में भेज सकते थे जो पहले की, जिस पे पहले चार्ज नहीं लगता था। मतलब डीमोनेटाइजेशन के टाइम पे जब paytm Wallet ने अपनी जो सुविधा थी वो फ्री थी, लेकिन अभी उसके बाद से जैसे इसके जो यूज़र्स हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं, तो उसके बाद से इसने चार्जेबल कर दिया। अगर आप किसी मोबाइल नंबर में भेजते हैं, किसी दुकान को भेजते हैं, कहीं भी पेमेंट करते हैं तो उस पर कोई चार्ज नहीं। लेकिन अगर आप अपने Wallet से किसी मोबाइल, अपने Wallet से किसी बैंक में अगर पैसा transfer करते हैं तो वो चार्जेबल है, उस पर कुछ परसेंट का आपको चार्ज देना पड़ता है। तो Wallet में अगर आप kyc अपग्रेड करा लेते हैं, मतलब आधार कार्ड के थ्रू अपने खाते को अपग्रेड करा लेते हैं, तो उसके तहत उसकी limit हो जाती है एक लाख रुपए। लेकिन उस एक लाख रुपए को आप सिर्फ अमाउंट रख सकते हैं अपने Wallet में। मीन्स अगर आप Wallet में एक लाख रुपए आप अपने transfer करते हैं तो सिर्फ आप उसमें से एक महीने में पच्चीस हज़ार रुपये अदर बैंक को भेज सकते हैं या किसी अदर मोबाइल नंबर पे या आप किसी को पे कर सकते हैं, सिर्फ पच्चीस हज़ार की limit. मतलब पहले बीस हज़ार था, अभी पच्चीस हज़ार हो गया है kyc के बाद। एक महीने में उससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते हैं। सिर्फ आप जो Paytm आपका मॉल है वहाँ से कुछ परचेज कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप किसी Wallet में transfer नहीं कर सकते या Wallet से Wallet में transfer नहीं कर सकते। तो rbi की जो गाइडलाइन है, आप किसी मोबाइल Wallet से दूसरे मोबाइल Wallet में पैसा transfer नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब इन्होंने Paytm payments bank लॉन्च किया है जिसकी limit एक लाख है, मतलब उसमें भी आप एक लाख रुपए रख सकते हो, लेकिन आप उससे मतलब जीरो बैलेंस पे वो अकाउंट होगा। जीरो बैलेंस रख सकते हैं आप, किसी भी अकाउंट में पैसे भेज सकते हैं, कहीं भी पेमेंट कर सकते हैं उससे। उसका ये फ़ायदा है, अगर आप Wallet में रखते थे तो वो इंटरेस्ट फ्री अमाउंट होता था। मान लो एक लाख रुपए आपने डाल दिया, पच्चीस हज़ार उसमें से transfer कर लिया, बाकी जो सेवेंटी फाइव थाउजेंड बचा आपका एक महीने के लिए, उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। लेकिन पेमेंट बैंक में आपको फोर परसेंट का वो इंटरेस्ट भी दे रहे हैं। अगर आप उसमें एफडी करते तो सात परसेंट का, सेवन परसेंट का इंटरेस्ट वो दे रहे हैं, ठीक है। इसका ये फ़ायदा है, वो एक तरह से आपको वर्चुअल आपको डेबिट कार्ड भी मिलेगा, जिसे जैसे आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं या कुछ भी करते हैं ऑनलाइन, तो उसमें वो आप उसको यूज़ कर सकते हैं।
debit card, ठीक है। तो इसके कुछ फ़ायदे हैं, अच्छा है, लेकिन जैसे पहले Wallet था तो Wallet मैं समझता हूँ कि वो इतना अच्छा नहीं था, उसकी limit भी कम थी, ठीक है। छोटी मोटी खर्चों के लिए वो ठीक था, जैसे आपको टिकट बुक कराने हैं या फिर आपको मूवी टिकट्स या आपको कहीं पे करना है दुकान पे या कहीं भी छोटा मोटा अगर पेमेंट है सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये का, वो अच्छा है उसके लिए, ईज़िली हो जाता है। लेकिन आपको बड़ा अमाउंट transfer करना है या लेन देन करना है उसके लिए वो अच्छा नहीं है इतना, इसलिए इन्होंने पेमेंट बैंक लॉन्च किया है। <clears throat> आइए हमको बता देते हैं कि इसकी शुरुआत कैसे हुई। सबसे पहले Airtel payment bank से शुरुआत हुई थी। सबसे पहले एयरटेल और भारतीय डाक विभाग ने अपना पेमेंट बैंक शुरू कर दिया था। paytm इस मैदान में उतरने वाला तीसरा बैंक है। paytm का दावा है कि मोबाइल Wallet के तौर पर उसके पास 28 करोड़ ग्राहक मौजूद है, जो साल में 250 करोड़ ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। ये काफ़ी बड़ा अमाउंट है और काफ़ी बड़ी संख्या है उसके ग्राहकों की। 28 करोड़ ग्राहक काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट वो लोग ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। तो आपको बता देते क्या क्या सुविधा वो दे रहा है, जैसा कि हमने आपको ऊपर भी बताया है। सबसे पहले तो वो जीरो जीरो बैलेंस पे आपको ओपन करने की सुविधा देगा। अगर आप खाता खोलना चाहते हैं तो जीरो बैलेंस पे वो खोल सकते हैं। लेन देन पूरी तरह से फ्री होगा, कोई ट्रांजैक्शन शुल्क नहीं लगेगा। Paytm payments bank के ग्राहकों को जमा धन पर चार प्रतिशत का ब्याज मिलेगा। अगर आप एफडी अकाउंट खोलते हैं तो ब्याज सात फीसदी तक मिलेगा। इसके तहत paytm ने आईसीआईसीआई बैंक से करार किया है, बीस हज़ार रुपये का लोन उन लोगों को मिलेगा इस बैंक में जिनका खाता है। मतलब अगर आप Paytm payments bank में ओपन करते हैं तो आपको आईसीआई के थ्रू बीस हज़ार का लोन भी मिलेगा। और Paytm payments bank में खाता खोलने की सुविधा paytm ऐप के भीतर ही है। जब आप paytm ऐप ओपन करेंगे उसमें एक आप ऑप्शन आप आएगा paytm bank, आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो kyc के लिए आपका आधार नंबर मांगेगा। आधार नंबर के थ्रू वो आपका kyc अपग्रेड होगा। Paytm payments bank अपने कस्टमर को रुपे डेबिट कार्ड भी देगा। और जैसे कि आप सभी जानते हैं, अभी हमने सुना है कि अभी paytm अपने एटीएम भी लॉन्च करने वाला है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही।